हेलो फ्रेंज, दोस्ता आपने अकसर देखा होगा कि घरों के बाहर बड़े बुज़र्ग अपने चौकट पर या फिर अपने घर के चमूतरे पर बैठ कर आराम से पैर हिलाते रहते हैं क्या आप जानते हैं कि इसका कारण क्या होता है? दोस्तों अगर आप बैठे बैठे अपने पैर हिलाते हैं तो ये आपके पैरों को और बॉड़ी को स्वस्त रखने के लिए काफी ज्यादा जरूरी है लेकिन इसके लिए आपको अपने घर की वैल्यूस का भी ध्यान रखना होगा क्योंकि भारती हरीतियों के अनुसार शाम ढ़लने के बाद आप फैर नहीं हिला सकते हैं इसलिए शाम को नहीं सुबह के समय जब सूरज निकल जाए उसके बाद आप यह एक्सरसाइज कर सकते हैं अपने घर के चबूतरे पर या फिर किसी चेर पर बैठ कर पास से दस मिनट के लिए पैर हिलाने से ये हमारे घुटनों को मजबूत बनाता है हमारी शरीर के अंदर ब्लड सिर्क्यूलेशन को बहतर बना कर हमारी हट्टियों को मजबूत बनाने में काफी ज़्यादा मदद करता है इसे के साथ साथ अगर आपके जोडों में बहुत ज्यादा दर्द रहता है अगर आपके घुटनों में बहुत ज्यादा जक्रण रहती है तो आप किसी अच्छे से ओल से मसाज करके अपने पैरों को 5-10 निट के लिए अच्छे तरीके से हिलाईए ऐसा करने से आपके जोडों का दर्ध काफी हद तक कम हो जाता है सो दोस्तों सिंपल सी एक्सरसाइस को करिए और लंबे समय तक के लिए अपने घुटनों को मस्बूत बनाईए मेरी ब्यूटी और हेल्च से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राब कीजिए